जी गौरी साहब, क्या पूछना चाह रहे हैं आप?
सर मैं भी पढ़ने लिखने का शौकीन आदमी हूँ, मुझे नोबल इनाम हासिल करने का कोई रास्ता बताएं।
सर जी मुझे भी।
हम्म।
ओके, तुम हर चौक में लड़ पड़ते हो, तुम्हें कहाँ से नोबेल इनाम मिलना है?
तो थैले, क्यों डिस्करेज कर रहे हो गोगे को? लड़ाई झगड़े का नोबेल इनाम से क्या ताल्लुक है? तुम्हें मालूम है कि दूसरी आलमी जंग के फातेह को नोबेल इनाम से नवाजा गया।
जी
हाँ थैले, इंसान को अगर लिखने पढ़ने का शौक हो, लगन हो, तो उसे अदब के शोबे में नोबेल इनाम मिल सकता है। ये दूसरी आलमी जंग के फातेह को उन्नीस सौ तिरपन में अदब का नोबेल इनाम दिया गया।
Sir don't tell me.
I'll tell you, Winston Churchill, Sir Winston Churchill, जिन्होंने दूसरी आलमी जंग तो जीती, लेकिन उन्नीस सौ तिरपन में अदब का नोबेल इनाम भी हासिल किया।
वाह।
Oh, welcome to Hasb e Haal, Mister Churchill.
Thank you, thank you.
It's good to see you here.
Thank you. दुनिया मुझे दूसरी आलमी जंग के फातेह के तौर पर जानती है, मगर तुम लोग जानते हो कि इसकी वजह क्या है?
जी।
क्या?
इसकी सिर्फ एक ही वजह है। मैंने सारी जिंदगी ख्वाबों की जन्नत में रहने की बजाय हकायक की तपती जमीन पर कदम जमाने को मुनासिब समझा। इसीलिए लोगों को मेरी वो सेइंग बड़ी पसंद है, you must look at facts because they look at you.
Very true sir.
कबूतर की तरह आंखें बंद करने से कुछ नहीं होता। हालात की बिल्ली सबसे पहले बंद आंखों वाले को निगलती है।
क्या बात है सर।
जिन लोगों को हकीकत का अदराक होने लगे वो उससे नबर्द आज़मा होने का गुर भी सीख लेते हैं।
बिल्कुल
बिल्कुल सही।
इसी हकीकत पसंदी ने मुझे दूसरी आलमी जंग का फातेह बनाया।
वाह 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 सर, आप तो आलमी जंग के फातेह हैं ना। हमारे पास ये आदमी है जो शालमी जंग के फातेह हैं।
क्या मतलब?
सर शालमी एक इलाका है, वहां एक दूध दही की दुकान है, रोजाना इसकी वहां जंग होती है। और जिस तरह आप कहते हैं ना मैं आलमी जंग का फातेह हूं, ये फिर मोहल्ले में जाके कहता है मैं शालमी जंग का फातेह हूं।
नो सर, मैं एक आर्टिस्ट हूँ, मुझे लड़ाई झगड़े से शदीद एलर्जी है।
ओह you are right, दही खाना भी एक आर्ट है।
ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਅਕਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਿੱਖੋ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਹਾਸਿਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ।
सर चर्चिल, मैंने आपको इंटर की किताब में पढ़ा था, मैंने ये पढ़ा था कि आप यूनानी और लातीनी में फेल भी हुए थे।
ਓ ਫਿਰ ਤੇ ਸਾਡੇ ਹੀ ਭਰਾ ਨੇ।
ये सच है कि मुझे लाटीनी और यूनानी ज़ुबानें नहीं आती थी।
अच्छा।
लेकिन मेरे पूरे कैरियर में ये ज़ुबानें कहीं आने नहीं आई। या यूँ कह ले कि यूनानी और लाटीनी में मेरा उतना ही हाथ तंग था जितना आप लोगों का अभी तक अंग्रेजी में तंग है।
हाँ।
सर, आपने अपनी नौजवानी का ज़माना तो बर्रे सगीर में गुजारा। हैदराबाद, मेरठ, कलकत्ता और पेशावर में रहने का आपको इत्तेफाक हुआ?
आ, असल में मुझे एक सहाफ़ी और फौजी की हैसियत से बरतानिया की सल्तनत के चारों तरफ सफ़र करने का मौका मिला।
वाह
वाह वाह।
मैंने अपनी नौजवानी के पाँच साल यहाँ भी गुजारे।
अच्छा जी।
यही मैंने पांच किताबें लिखी।
वाह जी वाह।
यही ये लिखने लिखाने का शौक मुझे पड़ा और फिर मैं सारी ज़िंदगी लिखता रहा। और आपको मालूम है कि इसी लिखने पढ़ने के शौक की वजह से फिर मैंने 1953 में नोबल इनाम भी हासिल किया है।
जी
वाह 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 वाह।
सर, यहाँ की मिट्टी ऐसी है, लिखने का शौक खुद ही डल जाता है। मैंने भी जवानी से ही लव लेटर, दीवारें, इश्तिहार, पोस्टर, बहुत कुछ लिखा है सर।
ओ, तुम तो छोटी से छोटी दीवार भी सीढ़ी पे चढ़ के लिखते होगे।
ਚੰਗਾ ਰੇ ਹੁਣ ਉਹ ਭਾਈ, ਉਹ ਆਰਟਿਸਟ ਵੀ ਨੇ, ਖਾਲੀ ਲੜਾਕੇ ਹੀ ਨਹੀਂ।
हाँ, आपका कमाल ही ये है कि आप एक मुसव्विर, आर्टिस्ट, सहाफ़ी, कल्चर से, आर्ट से जुड़ी शख्सियत के मालिक सियासतदान थे।
वाह।
वाह वाह वाह।
एक्चुअली मेरे जो फादर थे वो एक पॉलिटिशियन थे, सियासतदान।
अच्छा।
इसलिए मुझे ये बात शुरू से ही समझ आ गई थी कि जंग में इंसान एक दफा मरता है और सियासत में बार बार मरता है।
हाँ हाँ।
वाह वाह वाह।
वाह जी वाह।
क्या बात।
मैंने जिंदगी के हर शोबे से कुछ ना कुछ सीखा है, लेकिन बुनियादी असूल यही रखा है, हकीकत से मत भागो।
वाह वाह
वाह वाह।
मेरी एक और सेइंग भी है कामयाबी क्या है?
जी।
कामयाबी एक नाकामी के बाद दोबारा उसी जज्बे से आगे बढ़ने का नाम है।
वाह।
Very well said sir.
तुम लोगों की तरह नहीं कि सिर्फ सोच के ही फैसला कर देते हो, नहीं भाई बड़ा मुश्किल है।
ये बात तो आपने बिल्कुल ठीक कही।
और अगर कुछ करने भी लगते हो तो चार कदम चल के हौसला हार जाती हो।
हाय।
नो, याद रखो, कामयाबी का सबसे अहम इंग्रेडिएंट मुस्तकिल मिजाजी है।
हम्म।
वाह
ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ।
ਸਰ, ਅਸੀਂ ਮੁਸਤਕਿਲ ਮਿਜ਼ਾਜ ਸਿਰਫ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਚ ਹਾਂ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਧਾ ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਤੰਦੂਰ ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਪਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਘੰਟਾ ਡੇਢ ਘੰਟਾ ਬੀਵੀ ਦੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਕੋਲ ਪੈਰਾਂ ਭਾਰ ਬਹਿਣਾ ਪਵੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਲੰਗਰ ਵਾਲੀ ਲਾਈਨ 'ਚ ਲੱਗਣਾ ਪਵੇ, ਅਸੀਂ ਮੁਸਤਕਿਲ ਮਿਜ਼ਾਜ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ।
हाय।
ਸਰ ਗੌਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ। ਇੱਕ ਦਫਾ ਮੈਂ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਗੋਗੇ ਦੇ ਮਹੱਲਿਓਂ ਲੰਘਿਆ ਵਾਂ ਤੇ ਗੋਗਾ ਲੰਗਰ ਦੀ ਲਾਈਨ 'ਚ ਖਲੋਤਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਜੁਮਾ ਛੱਡ, ਹਫਤਾ ਛੱਡ, ਤੇ ਮੈਂ ਇਤਵਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਗਿਆ। ਜਾ ਕੇ ਇਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਤੋਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਬੂ ਕਿੱਥੇ ਨੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਲੰਗਰ ਵਾਲੀ ਲਾਈਨ ਤੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ।
ਉਹ ਭਾਈ, ਜਿਹੜੇ ਰੋਟੀ 'ਚ ਵੀ ਮੁਸਤਕਿਲ ਮਿਜ਼ਾਜ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਰ ਹਾਲ ਵੇਖ ਲਓ।
नहीं, खाता तो मुजफ्फर भी मुस्तकिल मिजाजी से है, लेकिन टिश्यू पेपर खाता है।
अबे ओ जाहिलों, तुम्हारी रोटी खाने की मुस्तकिल मिजाजी तुम्हें कोई फायदा नहीं देगी।
हाँ।
सर Winston Churchill जिस मुस्तकिल मिजाजी के फलसफे को बताना चाह रहे हैं, वो कम से कम वो तो सीख लो।
हाँ।
नाजरीन, यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
ਉਹ ਜਿਸ ਬਰਾਤ ਮੇਂ ਸ਼ੇਰ ਖੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਮੁਜ਼ੱਫਰ ਕਾਬੂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸ਼ੇਰ ਦੇ, ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਨੇ ਕੀ ਖਾ ਲੈਣਾ ਸੀ?
नाजरीन, दिलचस्प खबर के लिए आपको लिए चलते हैं खबरों के जेम्स बॉन्ड azizi की तरफ। क्या कर रहे हो यार?
नाज़रीन, न्यूज जेम्स बॉन्ड 0092 आपके सामने हाजिर है।
ਵਾਹ
और आज की जो दिलचस्प खबर है उसमें एक गहराई भी है
ਵਾਹ,
अच्छा
ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ।
और सबक भी है।
ओ।
अच्छा।
जी हाँ, गवर्नर सिंध कामरान खान टसोरी का कहना है कि अगर अंबानी जैसी शादी पाकिस्तान।